संयुक्त राष्ट्र महासभा की बैठक में कश्मीर का मुद्दा उठाने वाले पाकिस्तान को भारत ने करारा जवाब दिया है। वैश्विक मंच पर कश्मीर का मसला उठाए जाने पर भारत ने कड़ी आपत्ति जताई है। पाकिस्तानी प्रधानमंत्री शहबाज शरीफ के आरोपों पर भारत ने कहा
It is regrettable that the Prime Minister of Pakistan has chosen the platform of this August Assembly to make false accusations against India. He has done so to obfuscate misdeeds in his own country and to justify actions against India that the world considers unacceptable. A polity that claims it seeks peace with its neighbors would never sponsor cross border terrorism. Nor would it shelter planners of the horrific Mumbai terrorist attack, disclosing their existence only under pressure from the international community. Such a country would not make unjustified and untenable territorial claims against neighbors. It would not covet their lands and seek to illegally integrate them with its own.
कि शांति ज़रूर स्थापित हो सकती है, लेकिन उससे पहले सीमा पार से होने वाले आतंकी गतिविधियों को रोकना होगा। भारत ने कहा कि पाकिस्तानी प्रधानमंत्री ने अपने देश में होने वाली आतंकी गतिविधियों और कुकर्मों को छिपाने के लिए इस तरह की बयानबाजी की है। दरअसल संयुक्त राष्ट्र में भारतीय मिशन के फर्स्ट सेक्रेटरी मिजितो विनितो ने शहबाज शरीफ के आरोपों पर जवाब दिया। उन्होंने कहा कि भारतीय महाद्वीप में शांति और सुरक्षा की भावना पैदा हो सकती है और इसे वास्तव में करके भी दिखाया जा सकता है। ऐसा तभी होगा जब सीमा पार पर आतंकवाद खत्म हो। आपकी सरकार अंतर्राष्ट्रीय समुदाय के सामने पाक साफ हो और अल्पसंख्यकों का उत्पीड़न न किया जाए। शहबाज शरीफ के आरोपों पर पलटवार करते हुए मिजितो विनितो ने कहा, ये दुखद है कि पाकिस्तानी प्रधानमंत्री ने इस सभा में भारत पर झूठे आरोप लगाए। अपने देश में चल रहे कुकर्मों पर पर्दा डालने के लिए उन्होंने इस मंच का दुरुपयोग किया है। पाकिस्तान में अल्पसंख्यकों पर अत्याचार जारी है। अल्पसंख्यक समुदाय की महिलाओं के साथ दुष्कर्म हो रहा है। जबरन धर्म परिवर्तन कराया जा रहा है। दुनिया भर के देशों को इस पर संज्ञान लेना चाहिए। पाकिस्तान पर तंज कसते हुए मिजितो विनितो ने कहा कि भारत अपने पड़ोसी देशों के साथ शांति की वकालत करता है। वो कभी भी सीमा पार आतंकवाद को बढ़ावा नहीं देगा। वो देश कभी भी मुंबई हमलों के मास्टरमाइंड को शरण नहीं देगा। ऐसा देश पड़ोसी देशों के इलाकों पर अपना दावा नहीं करेगा और न ही उनकी जमीनों पर कब्जा करने की कोशिश करेगा।
बॉलीवुड सुपरस्टार shahrukh खान ने सोशल media पर अपनी एक शर्टलेस तस्वीर पोस्ट कर इंटरनेट पर आग लगा दी है। दरअसल shahrukh ने रविवार को अपने इंस्टाग्राम पर अपनी एक तस्वीर पोस्ट की, जिसमें किंग खान अपनी फ़िल्म पठान के लुक में नज़र आ रहे हैं। तस्वीर में देखा जा सकता है कि shahrukh शर्टलेस हैं और सोफे पर अपने दोनों हाथ फोल्ड करके बैठे हुए हैं। इस दौरान उन्होंने अपना आधा चेहरा हाथों से छिपाया हुआ है। इस तस्वीर में shahrukh अपने लंबे बाल फ्लॉन्ट करते नज़र आ रहे हैं। अपने कैप्शन में shahrukh ने लिखा, आज मैं अपनी शर्ट से कह रहा हूँ, तुम होती तो कैसा होता, तुम इस बात पर हैरान होती, तुम इस बात पर कितनी हंसती, तुम होती तो ऐसा होता, मुझे भी पठान का इंतजार है। जैसे ही shahrukh ने इस तस्वीर को अपने सोशल media पर पोस्ट किया, उनके फैंस ने कमेंट की बाढ़ ही लगा दी। फैंस तस्वीर पर जमकर प्यार लुटा रहे हैं। shahrukh की लेडी लव गौरी खान ने भी उनकी तस्वीर पर रिएक्ट करते हुए लिखा, ओ God, now he is talking to his shirts also.
पर्यावरण मंत्री गोपाल राय ने जाड़े में वायु प्रदूषण से निपटने के लिए सोमवार को दिल्ली प्रदूषण नियंत्रण समिति यानी डीपीसीसी के इंजीनियर्स के साथ सचिवालय में समीक्षा बैठक की है। राय ने बताया कि दिल्ली सरकार ने प्रदूषण के खिलाफ विंटर एक्शन प्लान की तैयारी शुरू कर दी है। इस वर्ष का विंटर एक्शन प्लान 15 फोकस बिंदुओं पर आधारित होगा। प्लान के तहत डीपीसीसी को जल्द टीमें गठित करने का निर्देश दिया गया है। साथ ही धूल प्रदूषण, औद्योगिक प्रदूषण, war room, green app, smog tower और रियल टाइम अपोर्शमेंट स्टडी पर कार्य करने का निर्देश भी डीपीसीसी को दिया गया है। इसमें स्मॉग टावर से संबंधित रिपोर्ट भी सौंपने के निर्देश दिए गए हैं। गोपाल राय ने डीपीसीसी के अधिकारियों को निर्देश दिया कि वे सुनिश्चित करें कि 500 वर्ग मीटर से ऊपर के निर्माण एवं विध्वंस project site C and D portal पर पंजीकृत हो। पर्यावरण मंत्री ने डीपीसीसी अधिकारियों को औद्योगिक क्षेत्र में लगातार निरीक्षण करने का निर्देश भी दिया। इसके साथ ही अवैध अनधिकृत उद्योगों के खिलाफ सख्त कार्रवाई करने का निर्देश दिया। उन्होंने कहा कि डीपीसीसी यह सुनिश्चित करें कि सभी पंजीकृत औद्योगिक इकाइयाँ पीएनजी द्वारा ही संचालित हों।
लगभग ढाई साल बाद शिमला और दिल्ली के बीच हवाई उड़ानें दोबारा शुरू हो गई हैं। मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने सोमवार सुबह मंडी के सराज विस क्षेत्र के बगस्याड़ से वर्चुअल माध्यम से जुब्बड़हट्टी स्थित शिमला हवाई अड्डे से अलायंस एयर के नए A T R forty two six hundred विमान को हरी झंडी दिखाई। केंद्रीय नागरिक उड्डयन राज्य मंत्री जनरल वी के सिंह भी कार्यक्रम में दिल्ली से वर्चुअल माध्यम से जुड़े। दिल्ली शिमला उड़ान में अब 48 यात्री और शिमला दिल्ली की उड़ान में 24 यात्री यात्रा कर सकेंगे। उड़ान योजना के तहत 50 प्रतिशत सीटों पर सब्सिडाइज्ड किराए की सुविधा मिलेगी। इसमें एक तरफा किराया दो हज़ार चार सौ अस्सी रुपये होगा।
अन्य सीटों का किराया कंपनी निर्धारित करेगी। मुख्यमंत्री ने कहा कि हिमाचल जैसे पर्वतीय राज्य में कनेक्टिविटी एक बड़ी चुनौती रहती है। सरकार पर्यटन की दृष्टि से राज्य में एयर कनेक्टिविटी बढ़ाने के लिए प्रयासरत है। मुख्यमंत्री ने कहा कि तकनीकी कारणों से शिमला हवाई अड्डे पर लगभग दो सालों से उड़ानें नहीं हो रही थी। सरकार के प्रयासों और केंद्रीय नागरिक उड्डयन मंत्रालय के सहयोग से शिमला और दिल्ली के बीच एलायंस एयर की उड़ानें सप्ताह के सातों दिन संचालित की जाएँगी। कार्यक्रम के दौरान केंद्रीय नागरिक उड्डयन राज्य मंत्री जनरल वीके सिंह, सांसद एवं प्रदेश भाजपा अध्यक्ष सुरेश कश्यप, मुख्यमंत्री सचिव आर डी धीमान, केंद्रीय नागरिक उड्डयन सचिव राजीव बंसल, अतिरिक्त सचिव उषा और हिमाचल प्रदेश पर्यटन विभाग के सचिव देवेश कुमार ने वर्चुअली रूप से भाग लिया। वहीं निदेशक अमित कश्यप और अन्य वरिष्ठ अधिकारी जुब्बड़हट्टी हवाई अड्डे पर उपस्थित रहे।
जम्मू कश्मीर में आतंकियों के खिलाफ सुरक्षा बलों का एक्शन जारी है। कुलगाम के बटपोरा इलाके में सुरक्षा बलों और आतंकियों के बीच मुठभेड़ हुई, जिसमें प्रतिबंधित आतंकवादी संगठन जैश ए मोहम्मद के एक आतंकवादी को मार गिराया गया। मुठभेड़ में मारे गए आतंकी की पहचान अबू हुरैरा के रूप में हुई है, जो एक विदेशी पाकिस्तानी आतंकवादी है। कश्मीर पुलिस के डीजीपी ने बताया कि मारा गया आतंकी प्रतिबंधित आतंकी संगठन जैश ए मोहम्मद से संबंधित था। मारे गए आतंकी के पास से एक एके राइफल समेत आपत्तिजनक सामग्री, हथियार और गोला बारूद बरामद हुआ है। दरअसल सोमवार दोपहर के बाद एजेंसियों को बटपोरा इलाके में कुछ आतंकियों के सक्रिय होने की जानकारी मिली थी, जिसके बाद गाँव की घेराबंदी की गई। पुलिस ने बताया कि तलाशी अभियान के दौरान आतंकवादियों ने सुरक्षा बलों पर गोलियाँ चलानी शुरू कर दी, जिसमें दो आम नागरिक और एक जवान घायल हो गया, जबकि जवाबी कार्रवाई में जैश ए मोहम्मद के एक आतंकवादी को मार गिराया गया। इससे पहले रविवार को कुपवाड़ा जिले के माछिल सेक्टर में एलओसी पर सुरक्षा बलों ने घुसपैठ की साजिश को नाकाम करते हुए दो पाकिस्तानी आतंकियों को मार गिराया था। सुरक्षा बलों ने मारे गए इन दोनों आतंकियों के पास से दो ए के फोर्टी सेवन राइफल, दो पिस्तौल और चार हथगोले बरामद किए थे।
माता रानी की साधना का पर्व शारदीय नवरात्रि शुरू हो गया है। देश भर के मंदिरों में नवरात्रि की धूम है। माता के भक्त सुबह से ही मंदिरों में माता के दर्शन करने के लिए पहुँच रहे हैं। मंदिर परिसर में सुबह से ही भक्तों की भीड़ उमड़ पड़ी है। अगले नौ दिनों तक देवी दुर्गा के नौ अलग अलग स्वरूपों की विशेष पूजा आराधना की जाएगी। नवरात्रि के पहले दिन कलश स्थापना करते हुए माँ के पहले स्वरूप शैलपुत्री की पूजा करने का विधान है। ऐसा माना जाता है कि आज के दिन माँ की सच्चे मन से पूजा करने से माता मनोवांछित फल देती हैं और भक्तों की सारी मनोकामना पूरी करती हैं। शारदीय नवरात्र के पहले दिन मंदिरों में पूजा अर्चना देखने को मिली। आज से घर घर में माँ दुर्गा विराजमान है। माँ के नौ स्वरूपों की पूजा अर्चना नवरात्रि में की जाएगी। नौ दिनों तक चलने वाले नवरात्र को लेकर बाजारों में भी काफी रौनक नजर आ रही है। हर तरफ चुनरी, नारियल समेत अन्य पूजा की सामग्री की बिक्री हो रही है।
शारदीय नवरात्र को लेकर देवी मंदिरों समेत अन्य मंदिरों की विशेष सजावट की गई। नवरात्रि में मां दुर्गा की पूजा में लाल रंग के पुष्प का उपयोग किया जाता है। दुर्गा पूजा में कमल, गुड़हल, गुलाब, गेंदे के फूल चढ़ाए जाते हैं। इस दौरान ध्यान रखें कि कनेर, धतूरा और मदार के पुष्प भूल से भी न चढ़ाएं। नवरात्र 4 अक्टूबर को संपन्न हो जाएंगे और 5 अक्टूबर को विजयदशमी यानी कि दशहरे का त्यौहार मनाया जाएगा।
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.